जय हिंद दोस्तों, जैसे कि इस वीडियो में चर्चा करेंगे बिहार एसएससी का रिजल्ट आपको कब तक आने की संभावना है, और इसमें आपको एक छोटा से छोटा पॉइंट आपको हम बताएंगे कि इसमें कटअप क्या जाने वाला है, किस कैटेगरी में कितना सीट है, किस कैटेगरी में कितना रिजल्ट आएगा और कितना कटअप रहने की संभावना है, उसके बाद रिजल्ट कब तक आएगा, ये सब चीज़ आपको इस वीडियो में चर्चा करेंगे। अगर आप लोग बीएसएससी का एग्ज़ाम दिए हुए हैं तो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला वीडियो। इससे आपको पता चलेगा कि एक अनुमानित कटअप कितना आएगा, आपके कैटेगरी में रिजल्ट कितना जारी होगा। हर एक कैटेगरी वाइज इसमें बताया गया कि आपका जैसे कि जनरल कैटेगरी में कितना रिजल्ट आएगा, ओबीसी में कितना आएगा, बीसी में कितना आएगा, तो आप वहाँ से एक अनुमान लगा सकते हैं कि कटअप क्या जाएगा। ठीक है, सब मेन मुद्दा है कि कटअप इसमें क्या रहने की संभावना है। रिजल्ट आएगा, कटअप के ही अनुसार रिजल्ट आएगा। तो आप लोग वीडियो क्लास तक बने रहिएगा। हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आपको बिहार दरोगा, बिहार पुलिस से रिलेटेड आपको इस चैनल पर तैयारी करवाई जाती है। उसके साथ साथ आपको बिहार एसआई का नोट्स भी प्रोवाइड करवाया जाता है। तो आप लोग ज़रूर चैनल से जुड़ जाइए। सबसे ज़्यादा एसआई मतलब दरोगा के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है चैनल। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि इसमें सबके दिमाग में चर्चा रहता है कि रिजल्ट कब तक आएगा। ठीक है, रिजल्ट कब आने की संभावना है, ये भी चीज़ आपको हम लास्ट में क्लियर करेंगे। उसके बाद इसका कटअप कितना जाएगा, ये भी चीज़ आपको हम लास्ट में बताएंगे। सबसे पहले जान लेते हैं इसका कुछ वैकेंसी डिटेल्स जान लेते हैं कि क्वालिफिकेशन पे इसमें कुछ कुछ क्वालिफिकेशन में वैकेंसी दिया गया था, जैसे जो भी साइंस से किए हुए हैं ग्रेजुएशन और जो भी एनी अदर्स से किए हुए हैं उनके लिए जैसे सिर्फ ग्रेजुएशन मांगा गया था, जो कि तीन सौ साठ तेरह सौ साठ पोस्ट था। एक सौ पच्चीस में मतलब योजना सहायक के लिए इसमें भी ग्रेजुएशन मांगा गया था, लेकिन मलेरिया निरीक्षक में चौहत्तर वो नौ उन्नीस सीट था। तो इसमें साइंस स्ट्रीम मतलब साइंस से जो स्टूडेंट पास किए तो उसके लिए मतलब सिर्फ जो साइंस से पास किए वही इसमें फाइट कर सकते हैं। इनको थोड़ा सा आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। इसमें जो भी जैसे आर्ट से कोई भी पास किए, हिस्ट्री ऑनर्स हो या ज्योग्राफी हो, जो भी हो, फलना चिलना, तो वो सिर्फ इसमें रह सकते हैं। ठीक है, ये दोनों में। लेकिन उनका जो साइंस से किए हुए हैं तो वो इस पर भी जो है मतलब हकदार है। ठीक है, वैसे वही अगला है डाटा एंट्री ऑपरेटर। इसमें ग्रेजुएशन के साथ साथ है ना, यहाँ पे देख सकते हैं B C A, B S C, I T जो भी है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद आगे अगर आते हैं, आगे यहाँ पे देख लीजिए कार्य निबंधक अंकेक्षक जो है छप्पन व चौंतीस पोस्ट है।
इसमें जो गणित के साथ स्नातक एवं कॉमर्स में ग्रेजुएट किया है उनके लिए चीज़ है। जो गणित में ग्रेजुएट हुए, मतलब जिसका गणित ऑनर्स था, उसके लिए सीट दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं तीन सौ सत्तर सत्तर सीट था। ये कॉमर्स एवं गणित, इकोनॉमिक्स, स्टेटस में किसी एक विषय में जो है ना ग्रेजुएशन होना अनिवार्य था, जो कि आपको 370 पोस्ट था। ये साइंस के लिए है। उसके बाद इसमें जो थोड़ा सा जब वैकेंसी है तो सैलरी का चर्चा कर लेते हैं, अगर कितना मिलेगा सैलरी। तो बीएसएससी सचिवालय का वेतन आ, कितना 2022 के अनुसार कितना मिल रहा था, तो वो चीज़ हम बता देते हैं। बिहार सचिवालय सहायक में की सैलरी सातवें वेतन आयोग के तय की गई, जिस वजह से बिहार सचिवालय सहायक को हर महीने सैलरी के रूप में चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपया से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपया दिए जाते हैं। और बिहार सचिवालय सहायक पद पर नियुक्त होने वाले अभ्यर्थियों को सैलरी के अलावा सैलरी के अलावा जब विभिन्न प्रकार के भत्ते भी दिए जाते हैं, राज्य सरकार द्वारा दिए जाते हैं। अगर वेतन का बात करें तो वेतन आपको चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक दिया जाता है। अगर वेतन का बात करें तो सातवां वेतन है। पे बैंड का बात करें पी बी टू, जो कि उन तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ तक है। अगर मूल वेतन का बात करें तो चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपया है। अगर ग्रेड पे का बात करें तो छियालीस सौ ग्रेड पे का है, जॉब ये है। और अगर वही आप अधिकतम वेतन का बात करें तो एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक है। तो ये रहा वेतन का बात रहा। उसके बाद अगर आगे हम बात करेंगे कि इसमें कुल सीट कितना था, तो अगर एग्ज़ाम आप लोग दिए होंगे तो आपको भली भांति पता होगा, नहीं पता है तो आपको बता दें कि इक्कीस सौ सतासी सीट था। टोटल सीट की संख्या इक्कीस सौ सतासी था। इसी का रिजल्ट कितना गुना, पाँच गुना जारी होने वाला है। और कब जारी होगा ये भी चीज़ आपको वीडियो के लास्ट में बताएंगे, तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। उसके बाद पाँच गुना आखिर कितना रिजल्ट जारी होगा वो भी हम क्लियर कर देते हैं। अगर पाँच गुना करेंगे तो इसमें दस नौ सौ पैंतीस, मतलब इसका पाँच गुना होता है, मतलब ग्यारह हज़ार लाख समथिंग जो है रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा B S S C C G L three का, ठीक है। आपको B S S C C G L three का लगभग पी टी का रिजल्ट आपको ग्यारह हज़ार समथिंग रिजल्ट दिया जाएगा। अगर वही आप बात कर ले इसमें कि किस कैटेगरी में कितना वैकेंसी है, मतलब जैसे ओबीसी का कितना सीट था, ईडब्ल्यूएस का कितना सीट था, हर एक कैटेगरी वाइज आपको हम सीट बता देते हैं। उस कैटेगरी में आपको पता चलेगा कि मतलब जनरल कैटेगरी में कितना पीटी में रिजल्ट देगा, कितना लड़का क्वालिफाई करेगा, आपके कैटेगरी में कितना लड़का क्वालिफाई करेगा, वो चीज़ भी आपको जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो चलिए वो चीज़ हम बताते हैं किस कैटेगरी में कितना सीट था या मतलब है, तो वो चीज़ हम क्लियर करते हैं। टोटल सीट जो है आपको इक्कीस सौ सतासी सीट है। इक्कीस सौ सतासी में अगर बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं जो कि you are you are category का आपको आठ सौ पचासी सीट है।
अगर वही ई डब्ल्यू एस का बात करें तो ई डब्ल्यू एस का कितना सीट है? 201 सीट है। बी सी का बात करें तो बी सी का दो सौ तिरासी सीट है। ई डब्ल्यू एस का ई बी सी का बात करें चार सौ उनचालीस सीट है। ये रहा सीट डिटेल्स रहा, आगे और सबका है, मतलब O B E B C S T S C सबका सीट है। तो पहले इसका क्लियर कर लेते हैं। यू आर का यू आर का देखें 835 सीट है। ई डब्ल्यू एस का कितना है? 201 सीट है। बी सी का कितना है? दो सौ तिरासी सीट है। ई बी सी का चार सौ उनचालीस सीट है। यहाँ पे सीट डिटेल्स हो गया। इसके अनुसार आपको हम कटअप भी मतलब कितना रिजल्ट हर एक कैटेगरी में आएगा वो भी चीज़ आपको हम अभी जस्ट बताएंगे। तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आपको बिहार दरोगा का जो है फुल ऑन तैयारी करवाया जाएगा इस चैनल पे। तो आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि बिहार दरोगा का भी कुछ ही दिनों में 1200 समथिंग पोस्ट आने वाला है, जो कि चौंसठ पोस्ट आ गया है और 1200 कुछ पोस्ट आने वाला है। तो आपको पूरा बिहार दरोगा का जो है सिलेबस कंप्लीट करवाया जाएगा इस चैनल पे। तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए। और बिहार एसआई के लिए नोट्स भी तैयार किया गया है। अगर नोट्स लेना है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, तो वहाँ आप व्हाट्सएप पे मैसेज करके आप नो, नोट्स को उपलब्ध करवा सकते हैं, आप ले सकते हैं। तो चलिए इसमें देख लेते हैं। बी एस एस सी महिला का बात, बी सी महिला का बात करें तो बी सी महिला का जो टोटल सीट है सिक्सटी नाइन है। अगर एस सी का बात करें, एस सी का 335 सीट है। अगर एस टी का बात करें तो एस टी का सिर्फ 5 सीट है। इसमें और हम इसमें देखें किस कैटेगरी में कितना जो भी रिजल्ट आएगा, जैसे कि यू आर का कितना रिजल्ट दिया जाएगा, ओ बी सी का कितना रिजल्ट दिया जाएगा। अगर इसमें आप पचासी को पाँच गुना रिजल्ट दिया जाएगा तो कितना हो जाएगा, बयालीस सौ सॉरी चवालीस सौ पच्चीस रिजल्ट आपको जो है ना जनरल कैटेगरी में देखने को मिलेगा। वही अगर हम बीसी का बात, यदि ई डब्ल्यू एस का बात करें तो ई डब्ल्यू एस टोटल सीट की संख्या कितना है, 201 है। पाँच गुना रिजल्ट दिया जाएगा तो मतलब एक हज़ार पाँच रिजल्ट आपको किसमें दिया जाएगा, ई डब्ल्यू एस में दिया जाएगा। वही अगर आपको बीसी का बात करें, बीसी में टोटल सीट है दो सौ तिरासी, अगर इसको पाँच से गुना करेंगे तो आपको चौदह सौ पंद्रह रिजल्ट जो है स्टूडेंट का आपको बीसी कैटेगरी में देखने को मिलेगा। वही अगर आप हम लोग बात करें ईबीसी का, ईबीसी का सीट कितना है, चार सौ उनचालीस है। अगर गुना किया जाए पाँच से तो इसका जो टोटल जो है आ जाता है इक्कीस सौ पंचानवे, लगभग बाईस सौ लगभग आपको ईबीसी का रिजल्ट जो भी इस ईबीसी कैटेगरी में है तो ईबीसी का रिजल्ट आपको बाईस, बाईस सौ समथिंग रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। वही अगर आप लोग हम बात करें महिला का, तो महिला सिक्सटी नाइन सीट है, जो कि इसका आपको रिजल्ट तीन सौ पैंतालीस जो कि ई बी सी महिला का देखने को मिलेगा आपको रिजल्ट में। अगर एससी का बात करें तो एससी का टोटल सीट जो है तीन सौ पैंतीस है। तीन सौ पैंतीस को पाँच से अगर गुना करेंगे तो आपको टोटल सीट आ जाएगा, मतलब टोटल जो लड़का का रिजल्ट होगा, क्वालिफाई होगा, वो सोलह सौ पचहत्तर लड़का, मतलब सत्रह को सत्रह सौ समथिंग आपको एससी में रिजल्ट देखने को मिलेगा। वे अगर एसटी का बात करें तो एसटी का आप देख सकते हैं पाँच गो सीट है, पाँच गुना करेंगे पच्चीस लड़का इसमें, लड़का लड़की जो भी है क्वालिफाई करेंगे। अगर इसका हम कटअप का बात करें तो टोटल क्वेश्चन कितना था, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ था। पर क्वेश्चन आपको चार नंबर का था, तो टोटल नंबर हो गया छः सौ। अगर कोई भी पीटी क्वालिफाई करने के लिए आपको कम से कम नंबर आपको अभी के टाइम में सत्तर परसेंट आपको नंबर लाना अनिवार्य, मतलब अनिवार्य तो वहाँ पे देता है तीस परसेंट चालीस परसेंट, लेकिन कटअप के हिसाब से आपको सत्तर परसेंट नंबर लाना बहुत ज़रूरी होता है। अगर छः सौ का यहाँ पे हम छः सौ का सत्तर परसेंट अगर निकालेंगे तो यहाँ अनुमान निकाल सकते हैं कितना, सात छंग बयालीस, चार सौ बीस नंबर आपको लाना होगा अगर पीटी क्वालिफाई करना है तो। चार सौ बीस नंबर मतलब कितना क्वेश्चन आपको काट छाट के सही करना होगा, तो यहाँ पे आप लोग अनुमान लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा एक मतलब एवरेज कटअप रहा चार सौ बीस नंबर। तो चार सौ बीस नंबर लगभग आपको एक सौ पाँच से एक सौ दस के बीच में ये एवरेज कटअप रहा, इतना कटअप जाने की संभावना है जो कि पीटी के लिए है। और आगे मेंस, जैसे मेंस होगा तो उसमें थोड़ा सा हाई होता है, क्योंकि इसमें जो भी लड़का सेलेक्ट होते हैं सब पढ़ा हुआ रहता है, तो उसमें फिर कंपटीशन होता है, थोड़ा सा हाई रहता है। तो ये रहा आपको कटअप। और अगर आपको हम बात करें रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट आपको जो है वैसे तो कुछ, कुछ दिन पहले वायरल हो रहा था तीस को रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। लेकिन आपको रिजल्ट जून के फर्स्ट वीक तक जो रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। लगभग अभी से पंद्रह दिन, पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपको रिजल्ट ये आ, पूरा वहाँ पे मतलब बीएसएससी का रिजल्ट पे जो है ना जोर शोर से अभी वर्क चल रहा है। नब्बे परसेंट जो वर्क हो चुका है, आपको पंद्रह से बीस दिन में आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। टोटल रिजल्ट लगभग आपको ग्यारह हज़ार समथिंग रिजल्ट आएगा, जो कि टोटल कुल रिजल्ट है, इतने समथिंग रिजल्ट आएगा। और किस कैटेगरी में कितना रिजल्ट आएगा तो वीडियो में सब चीज़ हम बता दिए हैं। और रिजल्ट कब आएगा वो भी चीज़ हम क्लियर कर दिए हैं कि आपको जून के फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक में रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। कटअप कितना जाएगा वो भी चीज़ हम क्लियर कर दिए। कटअप जो भी कटअप आपको एवरेज कटअप हम बता दिए 105 से 10 के बीच में रहने वाला है, कोई भी कैटेगरी हो 105 से 10 के बीच में कटअप रहने वाला है। अगर इतना नंबर आप लोग के पास है तो आप लोग आराम से मेंस का तैयारी में लगिए और अपना आगे का तैयारी कीजिए। और अगर आप लोग बिहार दरोगा का तैयारी करना चाह रहे, बिहार दरोगा के वैसे बता दें कि इस मंथ के जन लास्ट तक, देखिए वैसे तो पेपर में बहुत दिन से वायरल हो रहा कि वैकेंसी आएगा वैकेंसी आएगा, अभी तक तो आया नहीं है, लेकिन अब आने की उम्मीद है। बारह सौ लगभग पोस्ट बताया जा रहा है। तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको बिहार दरोगा का पूरा सिलेबस कंप्लीट करवाया जाएगा इस चैनल पे, आपको हंड्रेड परसेंट उसका तैयारी करवाया जाएगा। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि अच्छे अच्छे कंटेंट इस चैनल पे डाल सकें। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।